हम main-main questions की बात करेंगे, जिनकी chances हैं बहुत ज़्यादा exam में आने के जो as it is आपको question देखने को मिल सकते हैं, maximum chances जिनकी हम लोग वो question ले रहे हैं, जिसे सारी अपनी series के एक साथ cover हो जाएगी, तो बने रहे हैं मेरे साथ इस channel को subscribe करिए, तो हम questions सिफ main-main question उठाएंगे, सारे question नहीं उठाएंगे, last day आपको भी prepare करना है, ये series देखने के बाद वैसे ही पूरा course हो जाएगा, तो start कर रहे हैं हमारा question number 1 से define management, कि management क्या होता है, और discuss its importance, management की क्या के important होती है, इसे बारे में हमको बात करनी है, तो management का काम क्या होता है, manage करना, कि किस तरीके से company में लोगों क मैनेज करेगा, ये काम management का होता है, कि किस तरीके से company में इतने अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग diversity से हैं, अलग-अलग source हैं, उन सब को manage कैसे करेगा, ये काम होता है, management का, the term management has been defined differently by eminent authorities on the subject, this is because management deals with people, यानि कि management के हैं, लोगों के साथ deal करता है, जिन को predict करने आसान नहीं ये unpredictable होता है, people, आप कैसे बता सकते हो, कोई क्या सोच रहे, some authorities, यानि कि कुछ लोग कहता है, management की, अगर हम main definition की बात करें, एक line में, तो management का मतलब होता है, management एक art है, कि कि किस तरीके से आप दूसरों से अपना काम करवा लेते हैं, and art of getting things done through others, यानि कि कैसे हम दूसरों से हमा में लिखने है, जो आपको याद हो जाए, easily, answer, 7 page, 6-7 page में आपको answer लिखना है, क्योंकि 20 माग का question होता है, 7 page भरने है, compulsory है, और points की, अगर मैं बात करूं, points as it is, जाएंगे, मैंने regular class में बता है था, फिर से बता रहों कि points as it is, लिखने होंगे, अंदर का material अपनी language में हमक मैं इसकी बात करें कि management की importance कि होती है, simple तरीके समझेर, management की importance को देखना है, कि competition कुछ भी हो रहा है, यानि कि competition अगर organization में हो रहा है, तो उसको effectively manage करने का काम किसका है, management का, भाई, अगर इतने लोगों को management deal कर रहा है, इक साथ, इतने लोगों को देख रहा है, तो कुस तो पर परिशानी है कि बात कर रहा है इंपोर्टेंस होगी कि परिशानियों को कैसे स्वाल्व करेंगा management 2nd maximum utilization of resources of production यानि कि production अगर management कर रहा है तो उसके लिए जो भी resources management को चीह है उसका क्या करेगा वह maximum यानि कि जादा जादा utilization करेगा फिर टू एस्टाब्लिश एफेक्टिव पॉलिशी यानि कि management का काम है कि वह ऐसी पॉलिशी बनाए जिससे हमारी organization क्या है और अच्छी तरीके से वर्क करें इस्टाब्लिश ऑब्जेक्टिव ऑफ दा इस्टिटिउशन यानि कि हमारी कंपनी के जो objectives है उनको establish करने में help on करता है management help करता है नेक्स है achieve pre-determined objectives यानि कि management का काम है कि वह जो pre-determined objectives है ना हमारी organization के उनको achieve करने में help करें नेक्स है तो establish coordination between internal and external environment यानि कि management का काम है कि externally और हमारे internally जो management में लोग है दोनों के बीच में कैसे समझाता बनाया जाए एक attention कैसे बनाया जाए कि दोनों मिल जूल के साम हो सके next step fulfillment of social responsibility management का काम हो था है कि कोई भी social responsibility company की society के प्रती company की क्या जिम्मेदारी है वो जिम्मेदारी को company समझे और उसको effectively implement करें next step better coordination between production and distribution of goods and services management का काम है कि अच्छा coordination बना के चले एक मिल जूल के काम करें यानि कि जो goods बन रहे है और जो हमारा माल बजार में बिकेगा दोनों की बीच में अच्छा coordination होना चीए जिससे जितना हमारा production हो रहा है उतनी हमारी goods की क्या हो सके supply हो सके यानि कि हमारा माल ऐसा नहीं होना चीए कि वो store में ही रखा रहा है जब बन रहा है तो तुरंत इसको आगे जाना है जिससे वो आगे distribute हो सके next step coordination between new invention and existing methods जयानि कि हमको नई invention करते रहनी है नए methods हमको बनाते रहने हैं जिससे हमारा production capacity जो है वो और अच्छी हो सके 10th है provides large employment management का काम है क्यों जाद जाद के हैं employment opportunities create करें 11th है raises standard of living यानि कि जो हमारी employees काम कर रहे हैं उनका living standard cooperate करें उनकी pay अच्छी दें उनको समय समय पे growth opportunities दें 12th है removal of poverty तो इंडिया ऐसी country जहां पर के poverty बहुत बड़ी problem है क्योंकि लोग पढ़े लिके नहीं literacy rate बहुत कम है तो poverty की problem रहती है unemployment की problem रहती है तो उसको remove करने में help करता है capital formation में help करते है उसके बाद है prosperity of the nation nation की prosperity में बहुत बड़ा role play करता है management क्योंकि management help करता है grow करने में कि हमारी organization grow करेगी तब ही तो हमारी country grow करेगी establishment of good labor relations यानि कि management क्या है अच्छे relations built करता है अपनी organization में हर labor हर person के साथ के management अच्छे relations build करने की कोशिश करता है तो question 1 समझ में है कि management क्या होता है management क्या होता है management क्या करता है लोगों के साथ यानि कि जो अलग-अलग different types के लोग company में employed है उन सब के साथ connection बना के रखता है उन सब से काम करवाता है फिर उसकी importance के बारे में बात करेंगे importance जो हमने points देके 15 points 15 में से आप 14 या 13 भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है points से आख करना है अंदर का material अपनी language में लिखना है so next question पर जलता है management is art science and both क्या management art है क्या management science है या फिर दोनों है अब simple सी बाते देखो management जो है वह art PA और science PA यह दोनों है management art क्यों है बई art का मतलब होता है कोई भी काम जो आप practically करें उसको हम art कहते है यानि कि जो हमारे पास knowledge है ना उसका practical जो हम application करेंगे ना उसको हम कहते है art यानि कि कोई भी knowledge हमने gain करें उसका हम practical usage अगर कर रहे है ना वो कहलाता है art और management में हम क्या करते है हम management करता क्या है वो जो learn करता है यानि कि management जो अपने experience से learn करता है कि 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 तरीके से लोगों के साथ deal करना है यही तो art है management का कि management को पता है कि लोगों के साथ deal कैसे करना है उसके पास experience है उसने वो skill set gain किया यानि कि अपनी skill का जो उसने skill gain करें उसका use करता है better करी कि इसे guide करने के लोग उसका application करने में help करता है तो management art है उसके बाद कि आर्ट का मतलब होता है skillful application of knowledge which entirely depends upon the inherent capacity यानि कि आपकी capacity पर डिपेंड करता है कि आपने कितनी knowledge gain करी उसके बाद आप उसका application करेंगे तो management art तो बन गया अब second बात है क्या management science है हाँ management science क्योंकि हमने बहुत बार पढ़ाई कि management की बहुत सारी एसी थ्योरी जो scientific है यानि कि ऐसी थ्योरी जिसमें बहुत टाइम लगा है अब management को science इसले कहते हैं कि management की theories को बनाने में भी बहुत टाइम लगा है बहुत research लगी है बहुत सारे efforts लगे हैं बहुत लोगों ने महिनत करी बहुत long term तक बहुत लंबे समय तक तब यह strategies form हुई है तब यह management की strategies बनी है जो henry fuel की हम पढ़ते हैं यह सारी हम पढ़ते हैं यह सब theories बनाई गई है और theories बनाने में बहुत टाइम लगता है इसलिए मैं और scientific proven theories हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि management का है वो science भी है और art भी है यानि कि इसलिए क्योंकि practical application of knowledge होता है इसमें और science इसलिए क्योंकि इसको develop होने में time लगा और scientific methods हैं इसकी scientific applicability है इसलिए क्या है management science भी है so next question हमारा बात कर रहा है management is the development of people and not direction of things critically discuss the statement अब management क्या है development of people है वो direction प्रोवाइड नहीं करता है यानि कि management का काम है कि हमारी organization में जो लोग काम कर रहे है हम उनको better कैसे बना है उनको अच्छा कैसे बना है ना कि हम बस उनको बता है कि तुमको क्या काम करना है management का काम होता है कि कैसे वो better करेगी अपनी organization के लोगों को ना कि उनको guide करेगी जैसे वो क्या है एक table chair है so management is not direction of things management का काम है कि वो resources का utilization कर सके किस तरीके से हर एक employee का better utilization कर सके अब simple सी बात है theoretical इतना याद करना possible नहीं तो अपने आप answer बनाओ कि management क्या करेगा है company में लोगों से काम ही तो करवाएगा काम करवाएगा तो इस तरीके से करवाएगा कि company की resources के हैं जादा जादा utilization हो सके तो recall करो connect करो points से points management is a development of people management का काम ही है कि management क्या करेगा अपनी organization में जो भी लोग है उनको develop करेगी उनकी skill set बढ़ाएगी उनको train करेगी training देगी उनको जिससे वो और बेटर तरीके से काम कर रहे management gets the things done through people management के काम ही है कि management क्या करे organization में जो भी लोग employed है ना उन लोगों से क्या है अपना काम बेटर तरीके से और effective तरीके से कराए किस तरीके से कराएगी यह सारा काम भी management का है so इसके बाद हमारा next चलो fourth important इतना है नहीं फिर एक हमारा question बनता है फियोल्स principles in management तो फियोल्स के जो 14 principles है बहुत important है henry फियोल्स के 14 principles जो है management के बहुत important है exam point of view से so first हमारा principle होता है division of work division of work मतलब क्या है काम को small small parts में लोगों को देना है जिससे क्या है काम जल्दी हो सके और effective तरीके से हो सके फिर से बता रहा हो points हमको as it is लिखने पड़ेंगे अंदर का material अपनी language में लिख सकते हैं second is authority and responsibility अगर आपको काम बेटर तरीके से कराएं तो आपको अपनी organization में लोगों को क्या authority देनी पड़ेगी जब आप लोगों को authority देंगे तभी तो responsible बनेंगे तभी तो responsibility लेंगे कोई भी काम के प्रती third is discipline organization में सबसे important चीज़ है कि जो भी काम हो रहा है वो एक discipline में हो यानि कि जो काम जब होना है तभी उसी समय पे हो कोई delay नहीं होना चीए proper discipline होना चीए organization में next है unity of command unity of command का मतलब होता है कि एक subordinate जो है उसके ऊपर एक ही superior होना चीए यानिकि एक subordinate जो है वो answerable किसको होगा सिफ एक ही superior को जवाब देगा एक से जाधा superior को अगर वो जवाब देगा तो confusion create होगा कि वो किसको जवाब दे इसलिए एक subordinate के ऊपर सिर्फ एक ही superior होना चीए नेक्स है unity of direction unity of direction का मतलब क्यों होता है सब लोग क्या है एक ही direction में work करेंगे यानि कि according to favors there should be one head and one plan for a group यानि कि एक group के पास एक ही plan होना चाहिए कि ये plan पर हमको focus करना है इस ही direction में हमको move करना है next है subordination of individual interest to organizational interest अब इस principle का मतलब होता है कि subordination यानि कि सब के individual interest तो अलग अलग होंगे लेकिन उन इंट्रेस्ट के लिए काम नहीं करती है organization organization management काम कर रहा है हमारे organization के जो goals थे एक जो single interest था वो fulfill करने के लिए काम कर रहा है तो सब के जो individual interest है उनको importance नहीं importance सब को देनी है सिफ organizational goals को आगधनraktion के इंटरेस्स के लिख काम करना है सेवंध। रेमुनेरेशन यानी की हर एम्पलई जो हमारी आपन अर्डनरीनों में काम कर रहा है उसको किया है तो प्रॉप्र वेड़ेश में पड़ेंगे उसको हम प्रॉपर रेमुनेरेशन देंगे एतनी उसको देंगे ही एसे सेंट्रलाइजेशन सेंट्रलाइजेशन और फ्राक्टिसो और पवर निया जा रहा है तो तो वो centrally यानि की top management decision लेगा हर छोटे छोटे पैसले पर इससे क्यों होता है effective management होता है next is scalar chain, scalar chain is a chain of authority, scalar chain का मतलब होता है कोई भी communication अगर organization में हो रही है तेंथ है order यानि कि एक order में काम करना चाहिए हर परसन यानि कि organization में ऐसे होना चाहिए कि हर आदमी राइट जगह पर काम करें सही जगह पर सही आदमी को प्लेस करना यही management का काम है next is equity, equity principle बताता है कि management क्या है अपने सारे employees को क्या है equally or justly treat करें यानि कि सारे employees हमारे लिए इंपोर्टेंट है सारे employees हमारे लिए काम कर रहे है सबको equally treat करना हमारा काम है 12th is stability of tenure और personnel यानि कि हमको management का यह भी काम है कि management को है देखना है कि हमारे जो employees है company के वो कहा है tenure और उनका सहीर है यानि कि वो company छोड़ के नहीं जाने चाहिए यानि कि employee turnover ratio जो है वो कम होना चाहिए क्योंकि employees हमारी organization में जादा जादा लंबे समय तक रहे है जिससे अमकों भी उन पर trust है और employees के लिए भी better रहेगा इनिशेटिव यानि अगर हमारी organization में कोई भी employee इनिशेटिव ले रहा है यानि कि कोई भी इंट्रेक्स ले रहा है कोई भी अच्छी activity कर रहा है कोई भी suggestion दे रहा है अगर वो suggestion अच्छे है तो management को उसको सुनना चाहिए उस पर implement भी करना चाहिए अगर उसके जो decisions है suggestions है वो better है तो उस पर work भी करना चाहिए नेक्स है प्रिंसिपल एस्परेट डी कॉप्स और प्रिंसिपल ऑफ तीम वर्ग एस्परेट डी कॉप्स का मतलब होता है कि हमारी organization में जितने भी लोग है सब को मिल के काम करना चाहिए सब को collectively collaboratively work करना चाहिए जिससे हमारी organization के जो goals है वो fulfill हो सके फिर other principle से हमारे principle exception principle planning यह important नहीं है important हमारे 14 principle से exception principles अगर हमको given है तो आप लिख के आ सकते है एक्जाम में principle by exception की exceptional situation में ही हमको BOD के पास जाना चाहिए कोई problem अगर आ रही है तो next principle of planning यानि कि कोई भी अगर planning organization में हो रही है तो proper तरीके से planning होनी चाहिए क कैसे execution होगा हर काम step by step chain wise चलेगा next principle of standardization यानि कि हमारी organization में हम क्या करें standard set करें कि हमारी organization में हर काम किस तरीके से होगा proper उसके लिए standard set करने पढ़ेंगे क्योंकि standardized तरीके से अगर काम होता है ना तो काम में गल्ती होने के चांसे होता है ना वो बिलकुल neglect हो जाते है प्रिंसिपल ऑफ पॉलीसी देटर्मिनेशन यानि कि हमको policy देटर्माइन करनी पड़ी कि ऐसी policies रखनी पड़ेंगी जो हमारे management के लिए कर रहें next point principle of balance यानि कि हमको क्या करना पड़ेगा balance maintain करना पड़ेगा कि हमारे management के उपर over workload नहीं आए next step 12 principle of leadership management का ये काम है कि वो अच्छी तरीके से lead करें अपनी organization में जो लोग employed है कि कि किस तरीके से उनको और better तरीके से उनका utilization किया सकते है next step principle of simplification यानि कि जो भी activities बहुत साथ एक साथ combined होके आ रही है उनको simplify करना पड़ेगा बेटर तरीके से जिससे easily understandable हो जाए कि management आखिर चाहता कि है अपने employees से तो ये थे हमारे Henry Fayol के 14 principles उसके बाद और कुछ principles given है इसमें 7-8 वो भी हमने देख लिए तो अब हमने 22 principles पढ़े 22 में से 22 याद रखना किसी के लिए possible नहीं है लेकिन 22 में से 18 तो याद रख सकते हैं अब यह 18 को आप सोचे एक पेज में अगर आप तीन तीन principle को भी explain कर रहे हैं तो 18 पॉइंट है हमारे पास 6 पेज तो वैसे बढ़ गया है साथ पेज ही तो बढ़ना है तो कितना एजी हुआ अगर आप सही से लिखेंगे तो इसके बाद next question हमारा है just a second हां फिर next हमारा जो important question है exam point of view से important है वो है what do you mean by planning describe its nature and importance यानि कि planning से हम क्या समझते है planning का nature का planning की importance का है बहुत important है planning का मतलब होता है कोई भी चीज पहले से सोचना आँसर बनाने से पहले मतलब तो समझें sust a word का मतलब क्या है planning का मतलब हो कुछ भी काम अगर आपको और हम पहले plan करते है कल paper है तो हमने planning किया है क्या क्या पढ़एंगे किस तरीके से पढ़ें के हमारा पेपर दो महीने बाद है कर रहे है कोई भी काम करने से पहले हैं किस तरीके से काम को क्पलीट करेंगे तो planning is deciding in advance planning का मतलब होता है कि आप पहले advance में ही decide करेंगे कि काम किस तरीके से करना है it is an intellectual process जैने कि thinking before doing कोई भी काम करने से पहले आप उस काम के बारे में सोचेंगे कि वो काम में किस तरीके से properly क्या है complete करूंगा वही definition के लिए कोई इसी भी definition जो आपको easy रहे कि अब nature की बात करते हैं कि planning का nature क्या होता है उसकि प्यल्सक सब्सक्राइब प्रायमारी फंक्षं और मैंगर मैंश्मेंट को करी है यदि हमारी फंक्षिंट इप अप्रायमशन काम करना है इतनती सब्सक्राइब Marshall कराद कहां से हम लोग माल खरीदेंगे कहाँ पर बेचेंगे सब कुछ प्लान करना परता हू吧 सब्लाइट्यक्ट्व प्रोसेस यानि कि प्लाइनीग उक इंट्रेलक्ट्वल प्रोसेस है यहां पर आपको डिसायड करना पड़ता है आपको actions decide करने पड़ते हैं कि कैसे कैसे actions होंगे तो एक intellectual process होता है थर्ड है process of looking forward planning क्या है एक ऐसा function है जिसमें आप क्या है आगे की तरफ देखते है looking forward function है आप आगे की तरफ सोच के planning करते हैं कि हमको आगे क्या करना है तो forward looking function होता है planning हमेशा next continuous and dynamic process यानि कि हमारा जो planning है वो continuous function है continuous इसलिए क्योंकि planning ऐसा थोड़ना ही कि आप एक बार करके रख लेतो भई planning तो continuous चलते हैं कभी sales की planning चल रहे हैं कभी budget की planning चल रहे है तो planning जो है वो continuous चलती जाती है हमारी और यह dynamic function है क्योंकि हम ऐसे environment में काम कर रहे हैं जहां पर कभी भी कुछ भी हो सकता है इसलिए planning क्या है एक dynamic function होता है next step pervasive function planning has been described as the most basic of managerial function यह pervasive इसलिए होता है हर टाइप की organization में similar तरीके से ही work करेगा सब organization में सबसे पहले function तो planning होगा ना ऐसा तो नहीं कि आप दूसरी organization में जाएंगे तो planning बदल जाएगी बई planning तो करनी ही पड़ेगी ना next is interdependent activity यानि कि planning जो है वो interdependent activity है जितनी भी सारी activities हमारी organization में यह है उनके साथ link करती है यानि कि interdependent activity है सारी activities के हमारी एक दूसरे से dependent है next is goal oriented यानि कि planning जो हम करता है वो goal oriented तरीके से होते हैं कि हमारी organization के जो goals है targets है उनको achieve करना है तो हमारी planning हमेशा क्यों होगी goal oriented होगी next is dynamic हमारी planning हम क्या dynamic करते है क्योंकि हमको पता है future condition कभी भी same नहीं रहती future condition बदलती रहेंगी तो उस हिसाब से हम क्या करता है dynamic लिके है plan करते हैं चीजों को next is uniformity यानि कि planning जो है वो uniform तरीके से होती है uniformity is an important characteristics of planning more than one plan is executed at one time may lead to confusion यानि कि हम जब planning करते हैं तो planning एक ही तरीके से होती है अलग अलग तरीके से planning करेंगे तो difficulty नहीं हो जाएगी तो confusion create नहीं करना हमको single straight forward एक plan चलेगा next decision making is essential part planning में सबसे important decision making आपको decision लेना पड़ता है कि next काम क्या करूंगा मैं उसके बाद क्या करूंगा तो planning must है कि आप सबसे पहले decided रहें आपको क्या decision लेने हैं decision लेने पड़ता है आपको planning के वगए next forecasting is the essence of planning यानि कि forecasting करना ही पड़ती है forecasting एक सबसे जरूरी चीज है planning के लिए क्योंकि plan आफ future के लिए कर रहे है आपको future पता तो होना है ऐसा ही होगा आप forecast करते हैं आप अंदाजा लगाते हो कि पहले क्या हुआ था उसके basis पर अंदाजा लगाते हैं कि पिछले साल मेरी sale जो थी वो 120 की थी 120 मैंने cycle बेची थी तो अगर मैं cycle बेच रहा हूं तो अगले साल मेरी sale के होगी मैं अंदाजा लगा सकता हूं 130 से 35 हो सकती है पिछले साल जो मैंने बेची उससे तो जाद ही बेचूंगा ना दसपांस तो इस तरीके से planning क्या depend करती है आप forecasting depend करती है planning is directing towards efficiency and accuracy यानि कि planning क्या करती है आपको direct करती है कि कि किस तरीके से आप efficiency अपनी create करेंगे efficient आपको इसलिए बनाती है planning अगर आप कोई काम plan करके कर रहे है तो आप गलतिया नहीं करेंगे ना आप अगर गलतिया ही नहीं करेंगे तो आप अच्छी तरीके से work करेंगे ना तो आपके efficiency बड़ेगी तो अगर आप चीज़े पहले से अब्जेक्टिव यानि कि all the activities जो है हमारी organization की manage करने के काम होता है to offset the growing complexity of business यानि कि हमारी business की जो complexities बढ़ती जा रही है ना उन complexities को कम करने के लिए efficiency हमारी organization बढ़ाने के लिए हम क्या करते है third act to secure economy in operations यानि कि हमारे जो operations जिस तरीके से work on कर रही है उसकी efficiency हम किस तरीके से बढ़ाया जाए economical बनाए यानि कि हम क्या करें अगर पहले से planning करनेंगे तो गल्पतिया नहीं होंगी कोई defiations नहीं होंगे तो हमारी क्या economy अच्छीव होगी हम सही rate पे काम कर पाएंगे कौन कौन से steps follow होंगे क्या-क्या resources है सब कुछ plan करेंगे तो resources का wastage बहुत कम होगा तो अगर wastage कम होगा तो हमारी resources का हम क्या कर रहे है better utilization कर रहे है नेस्ट है helps in coordination यानि कि management क्या है help करता है coordination में की coordinatedly काम कर रहे है सब लोग इसका बहुत बड़ा help करता है इंप्रूविंग competitive strength यानि कि competitive strength को develop करने में help करता है हमारा management planning सब्सक्राइब makes control effective यानि कि planning क्या करता है हमको control करने पर हमारी जो organization है उसमें control करने पर हमारे ले बहुत effective role play करता है next is improvement of moral यानि कि हमारे जो employees उनका moral boost up करने में help करते है क्योंकि उनको पहले ही पता होगा क्या काम करना है उनका moral build होगा उनको पता है accuracy से work करना है increase organizational efficiency effectiveness क्योंकि सब को पता है कि इस direction में work करना है सब employees को पता है यह direction में work करना है तो उनकी efficiency भी increase होगी prevent healthy decisions यानि कि जल्द बाजी में कोई decision लिया जाएगा ऐसी situation ही नहीं आए क्योंकि हमने planning पहले से ही कर रहे है तो हमको end time पर कोई decision लेने की जरुवती नहीं है 11 ते stimulates innovative and creative thoughts अच्छा planning system वही है जो innovative ideas अगर कोई suggest कर रहा है तो उसको भी implement करें जो हमारी organization के लिए क्या है better होंगे बहुत बढ़िया होंगे 12 ते development of efficient method यानि कि हम efficient method डेवलप कर सकते हैं अगर हम पहले से planning कर रहे हैं कि हम किस तरीके से काम करेंगे तो हम अच्छे और efficient methods डेवलप कर सकते हैं जिससे हमारा काम क्या है और better way में हो सकते हैं 13 ते delegation of authority facilitated यानि कि आप क्या करेंगे authority delegate करने के लिए भी planning कर लेंगे कि कितनी authority में को delegate करनी है कितना काम मुझे अपने पास सकना है 14 ते facilitate sound communication अच्छी planning से होता है easily क्या है communicate करते हो अपने employees के साथ एक अच्छा connect रखते हो easily उनको time to time क्या है उनके साथ बात करते हो अब components के बात करने की planning के important components का है अच्छने करने पने कुछ लोनल्ड की governance का हम पनानी ओडने की पढये मेरी ने की यहांको और थी पोलिशी जो हमारी ऑरने बेटर रहींगी बेस रहेंगी हमको और पर धोकिस तरीके के से Carry On होगी next is methods यानि कि कौन-कौन से हमको precise methods use करने पड़ेंगे हमारी organization में कोई काम करने के लिए six is rules यानि कि proper rules होने चीए जिनको हमारी organization follow करेगी अगर कोई भी work वो carry on कर रही है standards एक standards set होने चीए एक level of standards होने चीए हर organization में यह standards को organization follow करेगी standards को होता है एक set of bar होता है जिस bar के सबस्कों पता है कि इतना अच्छा काम तो मुझे करना ही है एर्थ है programs यानि कि sequence of steps कि sequence में हमारी organization में काम होगा 9th है schedule schedule is a plan which indicates the time of commencement of task यानि कि schedule यह बताता है कि किस समय पे कौन सा काम होगा हमारी organization के अंदर budget planning से हमको है हम क्या करता है planning करता है हम budget बनाते है हमारी organization के की तरीके सा हमारी organization में working होगी project tactics एक ये question भी important planning की limited चरो planning का वो तो हो गया एक important question एक बनाते है एक बनाते है just a second next question निकालते है हम yeah next हमारा question है what do you understand by decision making and describe the steps in decision making decision making हम क्या समझत है कोई भी decision लेना यही तो decision making है decision making is the process of selecting यानि कि जहां पर हमारे पास option available होते है आप option A या option B select करो उन दोनों में से आपको इस option select कर रहे हो यानि कि आप decision make कर रहे हो जहां पर आपके पास दो factors हो जाएंगे A और B में select कर रहे हो तो दोनों में से आप वही तो factors select करोगे जो आपके लिए best ओपके organization के लिए best हो तो यही होता है decision making कि दो options में से आप better option select करो definition में बता चुका आप characteristics सी बात करेंगे decision involves rationally because through decision and endeavor is made to reach the assumed role कोई भी decision आप लेते हो तो आप हमेशे यह सोचते हो कि कितना यह मेरे को help करेगा मेरी goals हमारी organization के जो goals है उनको achieve करने में कितना help करेगा collective or relevant information यानि कि हम क्या करते हैं फिर collect करते हैं जो भी relevant information है हमारे decision making के लिए important है हम सारी information collect करेंगे जिसके basis पर हम क्या है फैसला ले सकते हैं कि यह सही है या गलत है analysis of the problem यानि कि हम analysis करेंगे कि जो problem हमारे सामने है वो कितनी सही है कितने हमारे पास options available है क्या problem की actual situation है इसके हला हम क्या करेंगे facts देखेंगे interference speculate करते हैं अब problem में क्या facts देखते हैं कई बार हम देखते हैं कि जो information available है वो सही है नहीं है फिर हम देखते है interference यानि कि हम situation को circumstance evidence तबर के होता है को situation based आपको evidence मिल जाते हैं फिर speculation का मतलब के होता है काई आपके तुका लगाते हैं अंदाजे लगाते हैं फिर assumptions काई बर के होता है कुछ facts के basis पर क्या आप assumptions लेते हैं कि शायद ये हो सकता है मुझे ये मिला तो इसके basis पर मैं कह सको ओ, ऐसा भी हो सकता है Next is development of alternatives आपके अलग-अलग alternatives develop करते हो कि क्या-क्या decision making का alternatives हो सकते हैं क्या-क्या alternatives हमारे हो सकते हैं उसके बाद हम करते हैं, we evaluate all the alternatives और उसमें से जो best alternative होता है ना उस-best alternative को हम क्या करते हैं के सेलेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं immunity study seven feasibility मतलब की practical conditions देखते हैं कि क्या又 option हमारा feasibly possible है हमारी o綜ड एक क्या quality अम क्या करते हैं हमारा जो alternative हम चूछ करे हैं के लिए फिर हम acceptability चेक करते हैं कि हमारा जो decision making है जो हम decision alternative choose कर रहे हैं जा वह acceptable भी होगा पब्लिक किस्ट करते हैं कि हमारा alternative हम choose कर रहे हैं उसमें कितनी cost हमारी organization को spend कर नहीं पड़ेगी reverse ability यानि कि अगर हमको reverse करना पड़ेगा हमारा project तो उसके क्या chances हैं 6th implementation of decision यानि कि हमने decision बना लिया evaluate कर ला alternative बना लिया alternatives को भी देख लिया फिर last में क्या करेंगे implement करेंगे हमारा जो decision है हमारा जो alternative हमने choose कर रहा है उसको हम क्या करेंगे implement करेंगे proper तरीके से क्योंकि से decision लेना ही important नहीं हो था उस decision को properly अपनी organization में implement करना यह एक और एक important factor होता है और last है feedback जब भी आपको strategy है कोई भी alternative अगर present करते हैं implement करते हैं अपनी organization में उसके बाद आप क्या करते हैं feedback लेते हैं कि जो alternative या suggestions हमने जो alternative हमने apply कर रहा है क्या वो कितना बहतर है कितनी अच्छी तरीके से problem solve कर रहा है नहीं कर रहा हमारी organization के अंदर next question is define organization structure explain the importance of good organization structure यानि कि organization structure क्या होता है रोग अच्छा organization structure की क्या importance होती है तो organization structure का मतलब होगा है कि आपकी organization में कैसा culture है किस तरीके से employees को treat किया जाता है क्या उनके पास freedom है या नहीं तो organization structure simply means the systematic arrangement of people working for the organization in order to achieve certain goals यानि कि किस तरीके से हमारी organization में लोग काम करता है हमारी organization के goals fulfill करने के लिए it is framework of authority relationship among individuals यानि कि individuals में किस तरीके से authority बनी हुई है फिर हम characteristics की बात करें कि क्या characteristics होती है organization culture की organization structure की होता है arrangement होता है कि किस तरीके से हमारी organization में different people work करेंगे यह establish करता है कि persons यानि कि दो लोगों के position के बीच में क्या relationship होगी appropriate framework बताता है कि appropriate authority on responsibility कैसे होगी employees के बीच organization structure is displayed on a chart यानि कि organizations में जाएंगे कभी corporate में तो वह organization structure होता है कि hierarchy होता है कि कौन से-कौन से level पे कौन-कौन hired है organization structure जो है वो formal भी हो सकता है informal भी हो सकता है डिपेंड करता है यह organization के अपर अब हम importance की बात करेंगे कि अच्छे organization structure की क्या importance होती है so facilitating management action यानि कि अच्छा management control कंडे में help करता है हमारा good organization structure next encourage efficiency यानि कि अच्छी efficiency को encourage करता है हमारा good अगर organization structure होगा तो हमारे employees भी कह हैं वह efficiently work करेंगे अच्छी तरीके से work करेंगे effective communication अच्छा organization structure होगा तो हमारे employees भी गया easily communicate कर पाएंगे अपनी problems को अगर कोई problems को face कर रहे हैं कोई अगर उनने नया idea है तो idea भी तो discuss करते हैं तो अच्छी organization structure होगा तो हमारा effective communication होगा पूरत है optimum utilization of resources यानि कि अगर हमारी organization का structure अच्छा है तो utilization अगर structure ही अच्छा है सब काम सही तरीकस होता है सब planning की जा रही है तो हमारी resources का utilization भी हमारी organization में बहुत अच्छा होगा वेस्टेश कम से कम होगी next is stimulates creative thinking यानि की stimulates अच्छी लोग हमारी organization में अगर कोई creative thinking कर रहा है तो उसकी creative ideas को भी क्या value किया जाएगा सिखते है job satisfaction अच्छी organization में अक्सर क्यों होता है लोगों को कहे job satisfaction रहता है कि उनकी job क्या है safe है secure है यानि कि कल को कोई problem आई तो ऐसा नहीं है कि हमारी organization हमको निकाल देगी उनको security रहती है sense of belongingness रहता है company के साथ एक यह वाला भी देख की लेता है चलो important लग रहा है मुझे कि important features and merits and demerits के हम बात करेंगी informal and formal हमारी जो organization होती है formal organization तो वह हो गई जहांपर के है सब कुछ formal ही चल रहा है सब कुछ hierarchy से सल रहा है यानि कि छोटे लेवल का आजमी जब नॉर्मल वर्कर अपने manager से बात करेंगा manager senior manager senior manager B.O.D. से यानि कि जहांपर hierarchy फॉलो ही है वह होता है formal organization formal organization is an organization in which emphasis is placed on efficiency, discipline, consistency and control यहांगी वह focus करता है कि सारा काम के control में हो, सब काम के efficiency से हो और constant तरीके से काम हो characteristics की बात करें तो यहांपर क्या है well defined goal होता है हमारी organization के यहांपर क्याइधर, authority और responsibility दोनों दी जाती है employees को यहांपर क्या है task हमको given होता है जिससे हमारी organization के जो goals हो अचीव हो पाएंगे यहांपर chart usually prepare होता है कि किस तरीके से organization में क्या है work होगा advantage जिसके अगर हम बात करें तो formal में क्यों होता है minimize यानि कि formal organization में क्याए conflicts होते ही नहीं conflicts इसले नहीं होते क्योंकि एक आगमी decision ले रहा है बाकी सब क्या उसको follow कर रहा है overlapping of responsibility is avoided क्योंकि एक central person है जो responsibility दे रहा है तो कई बार क्या होता है avoidance यानि कि कई बार क्योंता है दो लोग को एक ही काम दे देता है ऐसा नहीं होता है क्योंकि formal organization में क्योंकि एक single person होता है तो decision ले रहा है exact standards of performance can be established क्योंकि एक centralized system होगा तो सब लोग सब standards follow a set of standards होगा importance of dependence on one man come to an end अब disadvantages के हम बात करें यहां पर क्योंता है reduce यानि कि spirit of initiative यानि कि formal organization में क्योंता है initiative नहीं लेता है employees को लगता है कि हमारे decisions की क्या है वेल्यू नहीं कहीं जारी है next authority is sometimes over exercise regardless of the need यानि कि कई बार क्या authority का क्या है बहुत ज्यादा usage करा जाता है formal organization में sometimes and values of persons are not taken into consideration यानि कि तो personal sentiments वो नहीं use में लिये जाते है formal में कोई मतलम नहीं होता आप क्या कर रहे है it may be impeded to informal organization next is our informal organization the term informal organization refers to those personal and social relations which arise when people associate with one another यानि कि informal organization जब बनते है जब आप informal relations क्या है build करते है अपनी organization में लोगों के साथ characteristics के अगर हम बात करें informal में यानि कि जब हम informal organization बनाते है तो हमारा motive बनाना नहीं होता है informal organization वो बन जाती है automatically it is a social structure यानि कि social structure होता है जिससे आपका structure बना जाता है आप लोगों से मिले the power structure in informal organization is very complex यानि कि complex होगा आपको पता नहीं आप directly किस से बात करें informal में it acts as a agency of social control it has its own rule यानि कि informal organization के कहे rules and regulations अपने ही होता है कोई set of rules and regulations fixed नहीं होता advantage इसकी बात करें तो drawbacks जो है formal organization की वो सब इसमें नहीं होता यहां पर क्या channel यानि कि communication का channel वो proper established होता है it ensures good relationship यानि कि इससे क्या होता है अच्छी relationship अच्छी बिल्ड होती है employees की कि यां पर क्या motivation मिलती है employees को क्योंकि वो सब के साथ मिल जुल के काम करते है informal organization में कई बार कहोता है disadvantage बात करें तो generally according to यानि कि mob यानि कि जैसे group सोच रहा है वैसे ही आपको सोचना पड़ेगा it tends to nullify the efforts of management to promote greater productivity इसमें की और प्रोड़क्टिविटी भी आपकी रिडिउस होते हैं कि सब लोग के अपनी मर्जी से काम करने पर जादा फोकस करते है इसके बाद next question है delegation of authority delegation भी important point है delegation का question ले लेते हैं delegation का question important है delegation assignment of part of manager work to others delegation का मतलब को होता है delegation of authority का मतलब कि senior कोई भी आजमी अपनी authority यानि कि उसके ओपर काम है वो क्या कर रहा है other person अपने जो junior है अपना subordinate जो है उसको delegate कर अपना काम necessity कि हम बात तो delegation के यह key effective function होता है management का delegation is the basis of organization यानि कि हर organization ना basis होता है कि वो delegate करे अपना work अपने subordinates को delegation से क्याए faster action हो सकते काम एक ही आजमी कर रहा है तो उसमें delay होगा लेकिन अगर वही काम वो अपने subordinate को देदे कि speeder action से काम होता है delegation से क्याए employee का attitude अच्छा होता है क्योंकि employee को लगता है कि अमको भी importance दी जारी subordinate को लगता है कि हमारी भी importance count हो रही है delegation can be one of the management यह best technique होती है एक तरीके से जहाँ आप क्या है अपने employees को क्या है motivate कर सकते हैं delegation relies managers from day to day operations जानि कि day to day operations से क्या है managers free हो जाते हैं क्योंकि वो काम वो क्या है delegate कर देते हैं factors के हम बात कर रहें जब भी हम delegate कर रहे हैं manager को ध्यान में रखना चाहिए कि कौन सा काम है जो उसको delegate करना है यानि कि clear होना चाहिए कि कौन सा काम आप अपने employees को delegate करेंगे दूसरी बात आपको clearly पता होना चाहिए कि कितना काम आपका employee ले सकता है उसके बाद आपको समझतना चाहिए कि nature of work यानि कि कौन सा काम आप delegate कर सकते हैं ये भी आपको होना चाहिए और delegation के बाद सबसे important बात है कि क्या आपका manager properly communicate कर पा रहे हैं कि क्या काम उसको delegate करना है ये भी बहुत एक important होता है good incentive plan देना चाहिए कई पर क्या लगता है subordinates को लगता है कि जब अरदस से हमको काम दिया जा रहा है तो ऐसी feeling भी नहीं है आपको incentivize करना चाहिए अपने workers को तो delegation of process के अगर हम बात तरह हैं तो delegation के process में क्यों होता है assignment of duties to subordinate यानि कि superior का करेगा अपने subordinate को काम assign करेगा उसके बाद grant करेगा उसको authority को क्यों कि authority नहीं देंगे हम तो काम कैसे करेगा subordinate हम क्या करेंगे फिर obligation करेंगे subordinate के पार्ट पर कि उसको काम complete करना है why reluctance to delegation यानि कि क्यों managers आज भी delegation नहीं करना जाते कई बाद की होता है manager को लगता है कि وہ self superior है superior को लगता है कि मैं self superior हूँ मैं ही ये काम कर सकаю कई बाद की होता है कि कई बाद ہमारे जो top manager होते है superior वो direct की नहीं कर पाते काम इसलिए वो प्राबलम आती है कई बाद क्या है confidence नहीं होता superior को अपने subordinate पर fear of losing यानि कि कई बार हमको एक fear होता है कि हम हमारी importance के है lose कर देंगे इस पज़े से कहा है हम delegate नहीं करते है authority को इसके बाद हम लेंगे next question important coordination is the essence of management explain the statement and discuss the techniques of coordination यानि कि कोडिनेशन के हम बारे मत करेंगे कोडिनेशन का मुझत होता है कि कैसे आप effectively यानि कि कैसे एक साथ सारी organization के लोगों को लेके चले और काम करवाए यानि कि effectively कैसे हम सब को organization में एक साथ लेके चल सके characteristics अगर हम बात करें तो coordination के unity of efforts unity of efforts पर फोकस करते है कि सब लोग मिल जूल कर कैसे काम करें coordination का काम होता है important function of management होता है कि कि किस तरीके से लोग मिल के काम करें जिसे हमारी organization के जो goals है वो achieve हो पाए यह continuous काम होता है never ending process होता है continuously क्या है चलता ही जाएगा it aim towards achievement यानि कि इसका aim होता है कि हमारी organization का जो mission है वो achieve करने में help करें coordination का universal activity आप universe की कोई भी company देख लिए सब में क्या ही यह practice होता है उसके बाद है need and importance के अगर हम बात करें करें दसकेति है तो coordinationyang increase total accomplishment यानि कि totally जो accomplish हो रहा है now वो increase होता है coordination से coordination एग की होता है other function के लिए क्योंकि हर function क्या है coordination से लिंक है अगर कहर 끼र सबने में coordination नीघी होगा सारे कम effectively work कैसे करेंगे coordination harmonized harmony जिछ चान्फलिक्ट कर्ण होगा तो हमारी organization में conflict होने के chances भी क्या है कम हो जाते हैं, reduce हो जाते हैं Coordination emphasis better human relations यानि कि coordination focus करता है, emphasis करता है कि हमारी organization में कहें, लोगों के relations कहा है, बेटर हो सकें Coordination facilitate retention of good personnel यानि कि coordination इस पर focus करता है कि हमारी organization में कहें अच्छे लोग बने रहे हैं, छोड़के ना जाये Coordination helps in achieving specific idea नि कि हमको specialized advantage देने में help करता है Coordination strive for unity admin यानि कि diversify लोगों के साथ भी unity कैसे maintain करी जाए Coordination establishing balance बनाने में help करता है अलग-अलग department जो है हमारे marketing department, finance, IT department Coordination establish unity of command maintain करता है कि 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 direction में work करना है Coordination minimize cost जाने कि यह minimize करने में help करता है हमारी cost को क्योंकि हमको पता होता है कि कौन सा person सब milgul के काम करते है तो wastage काम होती है Techniques की अगर हम बात करें तो sound organization structure हमारा होना चीए Clearly defined objectives होने चीए हमारी organization के Precise and well understood plans होने चीए हमारी organization के अंदर तो यह सारे points है Next question is define leadership discuss the leadership function leadership का मतलब होगा है कि आप किस तरीके से अपने workers को guide करेंगे Leadership is the process in which person attempts to influence यानि कि एक person क्या है attempt करता है कि वो influence करे another यानि कि another person को influence करने में help करता है जिससे क्या है accomplish कर सके अपने गोल डेफिनिशन में बताहिए थी characteristics ही बात करें एक अच्छे लीडर में क्या characteristics होने चीए तो फिर्स्ट है a leader must have some followers अच्छा लीडर वही है जिसके कुछ followers हो जो उसकी बातों को फॉलो करें वर्डिंग रिलेशंचिप लीडर और फॉलोवर्स एक अच्छा रिलेशंचिप होना चीए वर्डिंग रिलेशंचिप होना चीए setting of an ideal example before others अच्छा लीडर वही है जो एक्जांपल सेट करें अपने वरकर्स के लिए अपने कुछ romantic followers के लिए अग community of interest between दे लीडर और फॉलोवर्स लीडर और फॉलोवर्स के वीचे can community हो नीचे इंट्रेशंचिप जहां पर दोनों एग्री करें मैच हों उसके बाद आप लिडर्शिप के आखर फंक्शिंस की बाद करें तो फंक्शिंस की बाद करें अच्छा लिडर वही है जो के है इनिशेट करता आप आप्शन को कोई भी वो क्या करता है ओबे करता है orders जो दिये जाते हैं उनको obey करे he knows and obey the rules and customs of the group यानि कि जो group में discipline maintain करे groups में rules and regulations maintain करे अपने subordinates को अगर कोई problem आ रहे है उनको help करे उनकी needs को समझे develop voluntary contribution यानि कि voluntary cooperation maintain करे organization में अच्छा leader वही है सेकिंड direct and discipline the employees यानि कि अपने employees को कहें direct करे listen properly अच्छा leader वही है जो उसे बोले नहीं दूसरों की बाते भी सुने अपने workers अपने followers की बाते भी सुने उनकी problems को understand करे communicate effectively अच्छा leader वही है जो अच्छी तरीके से communicate करे अपने employees को अब हम leadership styles की बात करें कि कौन-कौन सी leadership styles होती है तो 3 type की majorly leadership styles होती है एक होती है autocratic leader होता है ओटोक्रेकिक लिडर होता है जो कैいう अपनी मर्थी सलाता है second होता है democratic leader और third होती है हमारी laces free first है autocratic leadership autocratic leadership में क्यों होता है जहां पर leader के हैं अपनी मर्थी सलाता है और बाकी लोगे suggestion नहीं मानता और अगर कोई follower कोई गलती करता है तो उस पर punishment भी लगाई जाती है सेकेंड है हमारा democratic leadership democratic leadership में क्यों होता है leader बहुत अच्छा होता है अपने subordinates की problem समझते हैं उनसे feedback भी लेता है अगर कहीं कमी रह जाती है तो democratic leadership के अच्छी तरीके से effectively work करता है एक होता है leases free leases fair में क्यों होता है leader क्या करता है sub subordinates को fully power देता है followers को कि उनको जिस तरीके से काम करना है अपनी इच्छा से वो उस तरीके से काम कर सकते हैं कोई पी restriction नहीं लगाता है वो अपने followers पे और workers पे इनके advantages disadvantages अब पढ़ सकते हैं अब लोग main main कर रहे हैं questions परस so define motivation discuss the methods and techniques of motivation motivation क्यों होती है family motivation की techniques क्या क्या होती है So motivation का मतलब होता है कैसे आप motive करेंगे यानिकि motivate करेंगे अपनी organization में अपने employees को कि वो किस तरीके से और efficiently और better तरीके से काम करें то essentials क्या है अच्छे motivation सिस्टम का economy यानि कि अच्छा motivation system क्या है effective तरीके से economical पड़ेगा अच्छी organization को dynamic system यानि कि map dynamic system होगा एक उसके बाद है productive यानि कि अच्छा motivation system क्या है हमारे employees को motivate करेगा और productive way में के है काम करें फिफ्ते implementation of plan अच्छा motivation system क्या है हमको implement करने में help करेगा हमारे plans को properly implement करने में sound reward system हमको रखना पड़ेगा अगर हमको हमारे employees को motivate करना है तो उसके बाद है maximum satisfaction motivation से ही क्या है हमारे employees को क्या है maximum satisfaction दे सकते हैं जिससे वो most effectively क्या है अच्छे तरीके से काम करें नाइन तर चैलेंजिंग अटेनेबल गोल यानि कि motivate करना बहुत चैलेंजिंग फैक्टर है लेकिन अटेनेबल है इसको अपटेंड कर सकते हैं अपने employees को motivate कर सकते हैं based on certain system management क्या है flexible होना चाहिए simplicity होना चाहिए और feedback mechanism होना चाहिए motivation में methods के अगर हम बात करें तो positive and negative motivation के methods होते है positive में क्या होते हैं आप praise करते हैं तारीफ करते हैं negative method में हम क्या करते हैं हम हमारे employees को क्या डराते हैं उनको punishment देते हैं पिर होता है financial and non financial method financial method में क्या करते हैं Haim financial benefits देते हैं हमारे employees को financial benefit they कूछ, उनको incentive देंगे non financial motivation buy 후 हम क्या करते हैं, relevant legal intent देते हैं, रिकटे देते हैं, उनको respect देते हैं वोनकीक्य अल्ड़ेच करते हैं, कि वो अच्छा काम कर रहे है उनको award देते हैं फिर इंटरेंसिंग क्यों होता है कि अकुरे टाइम परफॉर्मेस के वग टेखनीक्स पता ही एक फियर और प्निसमेंट आपक्या करें अपने एंप्लोईस पो डराया उनको पनिशमेंट का डर दिखा है तो अच्छी तरही के से काम करें बाद टेकनीक्स आपक्या रिवार् आपके उनके behavior अच्छा behavior रखेंगे तब ही automatically कि आपके employees motivate होंगे audio working condition आपके अच्छी working conditions रखें organization में job based technique आप आप बेस टेखनीक सिखाएं इससे उनका काम के simplified तरीके से हो सके और last है MBO technique management by objective techniques आपको implement करने पड़ेंगी जहादा लबी class होनी नहीं चाहिए मेरको बेसर रखता है क्योंकि पढ़ना है हमापन को लेकिन जो मेन मेन questions किस तरीके से पढ़ना है मैंने आपको सब समझा दिया हर question हमारा बीस माक का आता है तो आपको seven pages लिखने है बीस माक का question आएगा तो साथ page का answer होना ही चाहिए और साथ page बढ़ना मैंने बता है बहुत simple चीजी है बही 18 points हमको याद है तीन point एक page पे लिखेंगे तो 6 page automatically बढ़ गए एक page लिखेंगे points as it is जाएंगे लेकिन अंदर का material का अपनी language में लिखेंगे और थोड़ी writing अच्छी रखेंगे और space चोड़ के लिखें जिसे teacher को लगना चीए अच्छी रइटिंग आप एक साथ लिखेंगे तो पढ़ने में डिफिकल्टी आते है इस पेसिंग रखेंगे प्रॉपर तो teacher को भी समझ में अच्छी तरीके से प्रिपार कर सके एक गंटे में अमने कवर कर लिया है जिनके एक्जाम में आने के chances बहुत जादे हैं so thank you all of you for being a part